उगलों ने एक दूसरे को वर्माला पहना कर अपने नए जीवन की शुरुआत की। दरसल पिछले एक वर्ष से भी अधिक समय से अलग रह रहे हैं नव दम पत्ती फिर एक हुए। बिताने को तेयार हो गए। थाना परिसर में जहां हमेशा लड़ाई जगडों और मार पीट जैसे केसों की भरमार रहती हैं। वही पुलिस थाना परिसर में इस दम पत्ती के एक हुए। जाने से वर माला पहन का निकल रहे इन युगलों को देखकर खुश हो रहे थे। वहीं इस महत्वपुर्ण कारे को करने में महिला थाना सब इस्पेक्टर रोशनी जेन की सरहाना की गई। किते समय से चल रहा था। एक साल पर यहां पर क्या हुआ। यहां पर खाने पर आया है और वेड़म को गुला है। फिर अभी आपका राजी नामा हो गया। अब आप कहां जाएंगे। आपका नाम है। आप कहां के मदद करें। कि अच्छे से रहना लड़की को भी समझाया, लड़का को भी समझाया, माँ बापको। इसमें समझते चल रहा था है। यह एक साल से है। पिर अभी आपकी बेटी को कहां से विदा की। थाने से आप खुश है। आपका नाम अनिता। आपके बर्षा आई थी, बर्षा पती गोविंद जाते ही निवासी बिलो की आई थी। उसमें बुले कि मैंने परेशान है। बहुत दिनों से अपने पती से अलग रही है। कि उसका लड़ाई जगड़ा हो गया था उसके पती से, उसके पती ने उसको गाली रुप्ता करने थी। पिर मैंने उसके पती को बुलाया और उनको समझाई थी कि अपने बेवाईक जीवन चुटी चुटी लड़ाईयों की बज़े से अपना धर ना तोड़े। और बाद में वो समझ गया, बाद में उनको बैवाईक जीवन अच्छी से शुरू करने के लिए पिर से बर्माला पहनाई, बात बिद्दाव किया थाने से। कितने समय पुराना विबाद था यह? यह एक साल पुराना विबाद था, एक साल से इनका लड़ाई जगड़ा ज़र जाता और एक साल से बर्षा अपने पती से अलग रह रही था। बाद में उसने बेटमा थाने पे आके शिकायट थी की बेको अपने पत्नी से परदिशानी है। इसलिए फिर हमने बेवाएक उपती पत्नी का विबाद का सोचकर उसके पत्नी को बुलाया और संक्राइस की। बेटमा से राजेंद्र सूर्य वन्शी की रिपोर्ट